Hi everyone, welcome to the class. आज हम डिस्कस करने वाले हैं कंपनीज एक्ट 2013 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक Director. तो Director कौन होता है ये हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो में सारा ही हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कशन करने वाले हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा। सो, इस वीडियो में हम ऑफ कोर्स Director के बारे में जानेंगे, किस व्यक्ति को Director कहा जाता है, उसकी क्वालिफिकेशन क्या होती है, किस तरह की कंपनी में Director अपॉइंट किया जाता है, मिनिमम नंबर कितने होने चाहिए Director के, मैक्सिमम कितने Directors आप अपॉइंट कर सकते हैं। इसमें हम सेक्शन 149 ऑफ कंपनीज एक्ट को डिस्कस करेंगे, आपका schedule 4 of companies act 2013 जो schedule IV है वो भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सब Director से ही रिलेट करते हैं। और qualification and appointment of Director 2014 rules, तो ये भी हम डिस्कस करेंगे, उसमें भी आपके Director के बारे में ही बताया गया है। और भी बहुत कुछ रहेगा, ये सिर्फ मैं आपको मोटी-मोटी बात बता रही हूँ क्या-क्या हम डिस्कस करने वाले हैं। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगा, फिर बता रही हूँ, कोई भी पॉइंट ऐसा अननेसेसरी इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। सो, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए देखते हैं बिना समय बर्बाद किए। तो सबसे पहले बेसिक सी चीज देखते हैं, who is Director, Director कौन होता है। सो, Director आपको पता ही है कंपनी में अपॉइंट किया जाता है। Of course company is an artificial person, company कोई एक जीता जागता इंसान तो नहीं होता, वो आर्टिफिशियल पर्सन होता है। तो लेकिन उस आर्टिफिशियल पर्सन को, उस कंपनी को चलाता कौन है? ह्यूमन बीइंग चलाते हैं, जो ह्यूमन एजेंसीज होती है वो चलाती है, उसके एम्प्लॉयज होते हैं, उसको रेगुलेट करने वाले Directors होते हैं और भी बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। So company is an artificial person, basic है, and it must act through human agency. और वो कंपनी काम कैसे करती है? ह्यूमन एजेंसीज के द्वारा करती है। The people through whom the company act and does its business called director. और कंपनी जिनके द्वारा रेगुलेट की जाती है, अपने काम करती है, उसको हम जो है Director बोलते हैं उन पर्सन को। तो Director एक हो तो Director है, और कलेक्टिवली बहुत सारे Director हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं? बोर्ड ऑफ Directors बोल देते हैं, सिर्फ बोर्ड भी बोलते हैं, सिंपल है। So they are collectively known as board of directors और बोर्ड। अब Director की डेफिनेशन कहाँ दी गई है? तो कंपनीज एक्ट 2013 में आपके सेक्शन 2 क्लोज 34 के अंदर जो है Director इस वर्ड की जो है डेफिनेशन दी गई है। So means a director appointed to the board of a company. तो कंपनी का जो बोर्ड है उसके अंदर जब आप किसी व्यक्ति को अपॉइंट करते हैं एज अ Director, वो Director कहलाता है। सिंपल सा है, लेकिन जब आप सेक्शन 49 पढ़ोगे तब आपको और इम्पोर्टेंट चीजें जानने को मिलेगी। तो चलिए हम जान लेते हैं पहले टाइप ऑफ Director कि कितने टाइप के Directors रहते हैं, फिर सेक्शन 149 कवर करेंगे, फिर आपके हम जो 2004, अ, 2014 वाले जो रूल्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद आपका schedule IV ये हम डिस्कस। types of Director कि आपके Director कितने टाइप के रहते हैं, executive Director, independent Director और non executive Director. आप कई जगह देखोगे ये जो independent Director है ना वो यहाँ non executive Director के नीचे ही लिखा होता है। बहुत सिमिलैरिटी होती है लेकिन इनमें डिफरेंस है, तभी मैंने इनको अलग-अलग करके लिखा है। सो executive Director क्या होता है, जो फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट होता है, ऐसे नहीं है कि पार्शियली वो वर्क कर रहा, नहीं, वो फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट है, फुल टाइम एम्प्लॉय है यहाँ का, तो वो executive Director होता है। independent Director आपके सेक्शन 149 के सब सेक्शन 6 में बताया गया है कि कौन जो है independent Director होता है और कौन नहीं हो सकता है, ये सारी चीजें हैं, वहां पर हम डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। तो ये भी एक टाइप ही रहता है non executive Director का। यहाँ मैंने लिखा है it's a type of non executive Director. और नेक्स्ट आपका non executive Director कौन होता है, not employed for whole time, ये पूरे होल टाइम Director होता है, मतलब एम्प्लॉय होता है, ये फुल टाइम एम्प्लॉय नहीं होता है किसी भी कंपनी का, इसे non executive Director बोला जाता है। और जब आप सेक्शन 149 पढ़ोगे तो आप देखोगे उसमें एक woman Director की भी बात की गई है कि भी कुछ कंपनीज में जो है एक woman Director अपॉइंट करना मैंडेटरी होता है। हर तरीके की कंपनी में woman Director अपॉइंट करना जरूरी नहीं होता है, कुछ क्राइटेरिया बताया गया है जिसमें आपको अगर वो क्राइटेरिया फुलफिल हो जाता है उस कंपनी से तो वहां पर एक woman Director अपॉइंट करना मैंडेटरी होता है। और फिर आप resident Director के बारे में पढ़ोगे कि भी किस तरीके की, अ, Director को आप resident Director बोलते हैं। तो हम देख लेते हैं सेक्शन 149 जो आपको इन सब के बारे में और ज्यादा डिटेल में बताएगा। सेक्शन 149 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 की रीडिंग कर लेते हैं और समझ लेते हैं कि कितने Director आपको चाहिए किसी कंपनी के अंदर। तो company to have board of Director, her company के अंदर जो है Director होना जरूरी होता है या फिर बोर्ड ऑफ Directors का होना मैंडेटरी होता है। तो इसका सब सेक्शन 1 देखिए, every company shall, shall word use हुआ है, it means it is a mandatory provision में होता तो आप ऐसा करिए ना करिए डजेंट मैटर। तो shall have a board of Directors consisting of individual as Directors. तो हर कंपनी में जो है board of, uh, board of Directors का होना जरूरी है, जिसे, uh, Directors को कलेक्टिवली बोर्ड ऑफ Directors बोला जाता है ना। तो as Director and shall have, अब यहाँ पर नंबर बताए गए हैं कि किस कंपनी में कितने मिनिमम और कितने मैक्सिमम Directors हो सकते हैं। A minimum number of 3 Directors in case of a public company. यहाँ पर मैंने लिखा ही हुआ है शॉर्टकट में, चाहे तो आप इसे पढ़ लीजिए, शॉर्टकट में से देख लीजिए कि अगर कोई वन पर्सन कंपनी है तो एक व्यक्ति वाली जो कंपनी होती है वन पर्सन, तो ऑफकोर्स उसमें मिनिमम तो 1 ही रहेगा।
बट उसमें मैक्सिमम पंद्रह आपके Directors हो सकते हैं। अगर कोई प्राइवेट कंपनी है उसके अंदर मिनिमम दो Director होने चाहिए और मैक्सिमम फिफ्टीन है। अगर कोई पब्लिक कंपनी है उसमें मिनिमम थ्री Directors होने चाहिए और मैक्सिमम पंद्रह हो सकते हैं। क्या ये लिमिट बढ़ाई नहीं जा सकती क्या मैक्सिमम की? ऑफ कोर्स बढ़ाई जा सकती है। सेक्शन को पढ़ते हैं, देखिए इसमें बताया गया ए में ये कि भी three directors in case of a public company, two director in case of a private company and one director in case of a one person company. ये मैंने यहाँ बता दिया है। इसका B a maximum of fifteen directors, तो सभी में पंद्रह हो सकते हैं मैक्सिमम। नेक्स्ट प्रोवाइडेड, इसका प्रोवाइजो देखिए, that a company may appoint, may term है तो मतलब ये चाहे तो कंपनी अगर जरूरत है तो कर सकती है अपॉइंट मोर देन फिफ्टीन Directors, पंद्रह Directors से ज्यादा वो अपॉइंट कर सकती है after passing a special resolution. अगर वो स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर देती है कंपनी तो ये जो लिमिट है वो उससे एक्सीड किया जा सकता है, राइट। नेक्स्ट देखिए, next proviso, further that such class or classes of a company as may be prescribed shall have at least one women director. तो ये आपके amendment के बाद था कि भी आ, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस दिए गए हैं आपके 2014 के जो रूल्स हैं उसके अंदर बताया गया है कि कुछ जो पर्टिकुलर काइंड ऑफ कंपनीज जो हैं उनमें आपको एक वुमेन Director अपॉइंट करनी मैंडेटरी होती है। वो भी मैं आपको बताऊंगी कौन-कौन सी तरह की कंपनी होती है। बाकी इस पे एक सेपरेट वीडियो भी बनाई जाएगी जो ये बताएगा कि वुमेन Director की क्या इंपॉर्टेंस है या क्या क्वालिफिकेशन रहनी चाहिए या फिर किस तरह की कंपनी में जो है वुमेन Director अपॉइंट करना मैंडेटरी होता है, राइट। नेक्स्ट देखिए सब सेक्शन टू क्या कहता है, every company existing on or before the date of commencement of this act, तो कोई भी कंपनी अगर इस एक्ट के आने से पहले बनी है या जो बाद में बनी है, shall within one year from such commencement comply with the requirement of the provision of subsection one. तो बनने के एक साल के अंदर अंदर जो अभी हमने सबसेक्शन वन के अंदर जो प्रोविजन पढ़े हैं उनके साथ कंप्लाई करना जरूरी है, मतलब उस तरह से एक्ट करना उसे मैंडेटरी हो जाता है। थर्ड देखिए, every company shall have at least one director who has stayed in India. तो हर कंपनी में जो है कम से कम एक Director ऐसा होना चाहिए जो इंडिया में रहा हो for a total period of not less than 182 days. तो जो हम बात कर रहे थे आपके resident Director की, ये वही है कि भी कम से कम 182 डेज उसे जो है इंडिया में रहा हुआ होना चाहिए in the previous calendar year. जैसे अभी ट्वेंटी, दो हज़ार चौबीस चल रहा है ना, तो लास्ट 2023 के अंदर जो है उसे 182 डेज जो है कंपनी उस Director को इंडिया के अंदर रहा हुआ होना चाहिए।
ठीक है ना। Every company shall have at least one Director, तो हर कंपनी में कम से कम जो एक Director है ना वो इस तरीके का होना चाहिए। फोर्थ देखिए, every listed public company shall have at least one third of the total number of directors as independent director. तो हर जो लिस्टेड पब्लिक कंपनी है, लिस्टेड क्या होती है, जो शेयर मार्केट के अंदर जो कंपनी लिस्टेड रजिस्टर्ड होती है वो लिस्टेड कंपनी होती है। तो जो भी पब्लिक कंपनी है और वो लिस्टेड कंपनी है shall have at least one third, तो one third of the total number of Director, तो जितने भी टोटल नंबर ऑफ Directors का जो वन थर्ड है वो एज independent Director होने चाहिए। एंड द सेंट्रल गवर्नमेंट में prescribe the minimum number of independent Director, तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी अपने रूल्स और रेगुलेशंस में जो बताएगी कि भी कितने मिनिमम नंबर होने चाहिए, जो नोटिफिकेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट निकालती है उसके अंदर बताया जाता है कि मिनिमम कितने नंबर होने चाहिए, उसको भी फॉलो किया जाना चाहिए। In the case of any class और क्लासेस ऑफ पब्लिक कंपनी, किसी पब्लिक कंपनी के अंदर मिनिमम कितने independent Director होने चाहिए, उन सबको एक कंप्लाई करना जरूरी है, राइट। अब एक्सप्लेनेशन देखिए, for the purpose of this sub section any fraction contained in such one third number shall be rounded off as 1. इसे it's not more important. Fifth देखिए, every company existing on or before the date of the commencement of this act, वही की भी आ, कोई भी कंपनी इस एक्ट के आने से पहले बनी है, जो बाद में बनी है, विद इन वन ईयर, एक साल के अंदर जो है, such commencement or from the date of the notification of the rules in this regard as may be applicable, comply with the requirement of the provision of subsection 4. अ, ये जो सबसेक्शन 4 में जो हमने पढ़ा उसके साथ उसे कंप्लाई करना ये मैंडेटरी है एक साल के अंदर अंदर। अब सबसेक्शन 6 जो है वो independent Director के बारे में बताता है। इसमें जनरली ये बताया गया कौन जो है independent Director नहीं बन सकता है, ज्यादा ये बताया गया, कौन बन सकता है उसके बारे में कम बताया गया। चलिए independent Director के बारे में पढ़ने से पहले थोड़ा सा आपको मैं woman Director के बारे में बता देती हूँ। सो, इसका जो अपॉइंटमेंट है वो दिया गया है रूल 3 के अंदर। रूल 3 किसका? Appointment and qualification of Director 2014 rules बताए गए हैं। तो रूल 3 जो है woman Director के बारे में बताता है आपको कि किस तरह की कंपनीज के अंदर जो है woman Director का अपॉइंटमेंट करना जरूरी होता है। So every listed company should have one women director. Listed मैंने आपको बताया जो शेयर मार्केट के अंदर लिस्टेड होते हैं, जिसके शेयर्स को खरीदा हुआ बेचा जा सकता है, वो लिस्टेड कंपनी होती है। तो उसके अंदर एक woman Director होना मैंडेटरी है आपका। इफ अनलिस्टेड कंपनी, अगर कोई अनलिस्टेड कंपनी है लेकिन उसका पीयूएससी पेड अप सेल कैपिटल जो है वो इक्वल टू और मोर देन हंड्रेड करोड़ है, सौ करोड़ के बराबर या उससे ज्यादा है, तो उसके अंदर भी मिनिमम एक women Director का होना जरूरी होता है। अगर कोई अनलिस्टेड कंपनी है और साथ में उसका टर्नओवर जो है इक्वल टू और मोर देन 300 करोड़, उसका टर्नओवर 300 करोड़ के बराबर या उससे ज्यादा है, तो उसके अंदर भी मिनिमम जो है एक women Director का होना मैंडेटरी होता है। अभी women Director आप कब तक अपॉइंट कर सकते हैं? जैसे ही कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो जाता है, मतलब उसका रजिस्ट्रेशन हो जाता है, तो उसके रजिस्ट्रेशन के इनकॉर्पोरेशन के छह महीने के अंदर अंदर जो है आपको एक women Director और इस सारे क्राइटेरिया को जो फुलफिल करता हो ऐसी कंपनी को एक women Director को अपॉइंट करना जरूरी होता है। ओके, सो, अब इससे आगे हम independent Director को देख लेते हैं। Independent Director क्या होते हैं या कौन होते हैं ये हम जान लेते हैं। तो आपका सेक्शन 149 का सब सेक्शन 6 तो ये बता ही रहा है, साथ ही साथ rule number 456 of companies appointment and qualification of directors rule 2014 जो है उसका रूल 456 भी जो है आपके independent Director के बारे में बताता है। और कंपनीज एक्ट 2013 का जो schedule IV है वो भी आपके independent Director के बारे में है। तो schedule IV आप खुद से भी पढ़ सकते हैं, सिंपली उसमें उसकी ड्यूटीज, पावर, qualifications वो सब दिए गए हैं, बहुत अच्छे तरीके से बताया गया, सिंपल वर्डिंग में आप पढ़ सकते हैं, उसको समझ आ जाएगा। तो independent Director क्या है आपका, जनरली जो है लिस्टेड पब्लिक कंपनीज में होता है, जनरली बता रहे, लेकिन रूल नंबर 4 के अंदर कुछ क्राइटेरिया भी बताया गया है कि अगर कंपनी का पेड अप शेयर कैपिटल या टर्नओवर जो ये सब इतना क्रॉस कर जाता है तो वहां पर आपका एक इंडिपेंडेंट, दो independent Director अपॉइंट करने मैंडेटरी हो जाते हैं। तो ये आपका फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट नहीं है, non executive Director की तरह ही होता है, जो मैंने आपको शुरू में भी बताया था। तो they are like guardian of the interest of the company. इनका काम ये होता है कि देखता है कि कंपनी जो है वो सही तरीके से काम कर रही है नहीं, कोई घपलेबाजी तो नहीं हो रही है, कोई स्कैम तो नहीं हो रहा है। तो प-, कंपनी के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना और उसके सही दिशा में जाना, ये सब कुछ वो ध्यान में रखता है। कई बार क्या होता है कुछ कंपनीज में एक्सपर्ट्स को भी, कि भी अगर किसी पर्सन का जो है किसी फील्ड में बड़ी एक्सपर्टीज है, अच्छा उसका एक्सपीरियंस रहा है, तो ऐसे व्यक्ति को भी जो है independent Director अपॉइंट कर दिया जाता है। इसका एक एग्जांपल ले सकते हैं। सपोज करिए मैंने कोई कंपनी बनाई, मैं executive Director हूँ, लेकिन मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं आ, मेरे पास वो एक्सपर्टीज नहीं है कि मैं उस काम को देख सकूँ, तो मैं क्या करती हूँ, मैं किसी और पर्सन को या फिर मैं अपने किसी बेटे को जो है उसको उस कंपनी में independent Director अपॉइंट कर देती हूँ। तो ये इस तरह से भी रहता है, कोई एक्सपर्ट्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो आपका रूल 4 जो है, जो मैंने अभी रूल्स 2014 बताया, उसका रूल 4 बताता है कि अगर किसी कंपनी का Paid up share capital ten crore या उससे ज्यादा है तो वहां पर एटलीस्ट दो independent Director अपॉइंट करने मैंडेटरी होते हैं। या इसमें देखिए जब आप रूल पढ़ोगे ना उसमें और टर्म का इस्तेमाल है, मतलब इनमें से अगर वो कोई भी प्रोविजन को जो है फुलफिल कर देता है तो उसे दो मिनिमम दो independent Director अपॉइंट करने जरूरी होते हैं। तो 10 करोड़ या उससे ज्यादा का उसका पेड अप शेयर कैपिटल होता है तो उसे अपॉइंट करना है, या फिर उसका टर्नओवर 100 करोड़ या उससे ज्यादा है तो भी उसे अपॉइंट करना पड़ेगा, या फिर डिबेंचर डिपॉजिट आउटस्टैंडिंग लोन का जो टोटल अमाउंट जो है अगर वो 50 करोड़ से एक्सीड करता है, तो एक्सीड करना जरूरी है, इक्वल नहीं बोल रही हूँ मैं, एक्सीड अगर वो कर देता है तो भी वहां पर दो independent Director जो है अपॉइंट करने जरूरी हो जाते हैं। सेक्शन 149 के सब सेक्शन 6 को हम रीडिंग कर लेते हैं और समझ लेते हैं किन किन लोगों को आप independent Director बना सकते हैं और आप किसे नहीं बना सकते। देखिए, an independent director in relation to a company means a director other than, तो मतलब इन ये बता रहा है कि किसे आप independent Director नहीं बना सकते हैं अदर देन मैनेजिंग Director, इसको नहीं बना सकते हैं, होल टाइम Director वो भी नहीं बन सकता है, और नॉमिनी Director को भी आप नहीं बना सकते हो अदर देन में इनका नाम लिखा हुआ है ना। उसके बाद जो ए बी सी जो आगे बताए गए हैं ये कह रहे हैं कि इनको आप बना सकते हो। अब ये नॉमिनी Director कौन होता है? अगर आपने जैसे सुना होगा ना किसी ने अपनी विल बनाई, अपना उसने नॉमिनी बना दिया, या फिर बैंक अकाउंट में भी लिखा होता है ना कि ये मेरा नॉमिनी, मतलब मेरे बाद जो है इसके ऊपर वो सारे राइट्स ड्यूटीज सब आ जाते हैं। तो सपोज करिए कोई इन्वेस्टर है, किसी ने अपना पैसा जो है किसी कंपनी में इन्वेस्ट करा, काफी अच्छा इन्वेस्टमेंट उसने करा, तो वो अपनी जगह किसी और को नॉमिनेट कर देता है कि मेरी जगह जो है इस व्यक्ति को independent Director बनाया जाए, तो वो नॉमिनी Director होता है। सिंपल है। अब ए बी सी ये देख लेते हैं, सारा सेक्शन हम रीड आउट करेंगे तो बहुत समय लग जाएगा, तो जो सिर्फ इंपॉर्टेंट जो क्रक्स है वो मैं आपको समझा देती हूँ, रीडिंग आप कर लीजिएगा। A who in the opinion of the board, तो जो बोर्ड ऑफ Directors है, जो बोर्ड है उनके विचार में अगर is a person of integrity and possess relevant expertise and experience, तो मैंने आपको शुरू में ही बताया था independent Director जनरली अच्छे किसी को एक्सपीरियंस है, एक्सपर्टीज है, उस व्यक्ति को अपॉइंट कर लिया जाता है। तो ये भी यही कह रहा है जिस पर्सन की इंटीग्रिटी हो, उसको अच्छा एक रिलेवेंट एक्सपर्टीज हो या एक्सपीरियंस हो, उसे हम जो बोर्ड को जो लगता है उसको वो independent Director अपॉइंट कर सकते हैं। बी हु इज और was not a promoter of company, अब कोई ऐसा व्यक्ति है जो पहले कभी रहा हो या अभी अगर वो कोई प्रमोटर है किसी कंपनी का और इट्स होल्डिंग कंपनी या उस कंपनी की कोई होल्डिंग कंपनी है, उसका अगर वो होल्डिंग कंपनी में रहा हो या सब्सिडरी में हो या एसोसिएट कंपनी में हो, तो उसको आप जो है independent Director नहीं बना सकते हो। ठीक है।
नहीं होना चाहिए, मतलब वो इस तरीके का नहीं होना चाहिए तो ही आप उसे independent Director बनाओगे। लेकिन अगर वो who was और is a promoter of a company, अगर है वो प्रमोटर ऑफ कंपनी तो आप उसे independent Director नहीं बनाओगे। सिंपल है। बी सेकंड देखिए, who is not related to promoter और Director, वो प्रमोटर और Director से रिलेटेड नहीं होना चाहिए। रिलेटेड मतलब उसका रिलेटिव हो सकता है, किसी प्रकार का उसका जो कनेक्शन है वो उसका नहीं होना चाहिए। In the company its holding subsidiary और एसोसिएट कंपनी। सिंपल वही चीज है, बार बार उसी चीज को रिपीट कर रहा है कि वो पर्सन जो है रिलेटेड नहीं होना चाहिए प्रमोटर से, Director से, या फिर उसकी कोई होल्डिंग कंपनी है उससे, सब्सिडरी या एसोसिएट कंपनी से। सिंपल है। आगे देखिए, सी देखिए, who has or had no pecuniary relationship. Pecuniary क्या होता है? मॉनेटरी, जो पैसे से संबंधित जो रिलेशन होते हैं ना, इन्वेस्टमेंट हो गया या कुछ भी, जो मॉनेटरी पैसे से संबंधित जो रिलेशनशिप होता है। Who has और हैड, अभी है या पहले कभी रहा हो, नो पिक्यूनरी रिलेशनशिप, कोई पिक्यूनरी रिलेशनशिप उस व्यक्ति का नहीं होना चाहिए। जैसे आप independent Director बना रहे हो ना, उसका ऐसा कोई रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए। किसके साथ? विद the company, company के साथ, या फिर उस कंपनी की कोई होल्डिंग सब्सिडरी या एसोसिएट कंपनी है उसके साथ भी नहीं होना चाहिए। और देयर प्रमोटर्स, या, या फिर उसके जो प्रमोटर्स हैं कंपनी के उसके साथ भी नहीं होना चाहिए, और Directors, Directors के साथ भी नहीं होना चाहिए। During the two immediately preceding financial year और during the current financial year. अब कब कब नहीं होने चाहिए मॉनेटरी रिलेशन? पिछले दो साल या फिर जो अभी जो साल चल रहा है, मतलब टोटल तीन साल जो अभी चल रहा है और पिछले दो साल जो है कॉन्सिक्यूटिवली, वहां पर उनका कोई भी मॉनेटरी रिलेशनशिप इन सब लोगों के साथ या कंपनीज और जो भी बताए हैं उनके साथ नहीं होना चाहिए। डी देखिए, अब इसमें ये जो चीज है ना बार बार रिपीट की जाएगी कि भी holding company, associate company, promoters, director, तो ये आप बार बार पढ़ के कंफ्यूज मत हो जाइएगा, सिंपल सा है। अब company law पढ़ रहे तो ये तो आपको रिपीटेडली पढ़ने पड़ेंगे, ठीक। अच्छा, हमने independent Director का अपॉइंटमेंट तो देख लिया कि भी किस तरीके की कंपनी में आप independent Director को अपॉइंट करते हो, लेकिन क्या सिचुएशन हो सकती है या फिर किस तरह की सिचुएशन में आप जो है independent Director को की सीट जो है खाली छोड़ सकते हैं। Independent Director का टेन्योर पांच साल का रहता है, उसको रीअपॉइंट किया जा सकता है। उसके बाद तीन साल का कूलिंग पीरियड हम बोलते हैं उसे, कि मतलब एक बार अपॉइंट किया, दोबारा रीअपॉइंट किया, उसके बाद जो तीन साल तक वो किसी भी प्रकार की उसके अंदर कंपनी के अंदर नौकरी नहीं कर सकता है। फिर तीन साल के बाद जो उसे दोबारा से अपॉइंट किया जा सकता है, फिर रीअपॉइंट किया जा सकता है, ऐसे सो ऑन उसके साथ व्यवहार किया जा सकता है। ये सिंपल है। हमने रूल फोर में देखा था कि अगर कोई कंपनी जो है सो एंड सो क्राइटेरिया जिसका turnover paid up share capital वगैरह जो है अगर वो उसको मैच कर जाता है तो उसे independent Director अपॉइंट करना पड़ेगा। लेकिन अगर समहाउ नेक्स्ट ईयर अगर वो कंपनी उन तीनों क्राइटेरिया में कहीं पर भी किसी भी एक में अगर वो फेल हो जाती है किसी में, तो क्या उसी साल जो है independent Director की पोस्ट को खाली किया जा सकता है क्या? नहीं। अगर लगातार तीन साल तक कॉन्जिक्यूटिव थ्री इयर्स तक अगर वो कंपनी जो है उस रूल फोर में जो हमने क्राइटेरिया देखा था उसको फुलफिल नहीं कर पा रही लगातार तीन साल तक, तभी जो है independent Director की पोस्ट को खाली रखा जा सकता है। अगर एक भी साल कर रही है तब भी उसे independent Director करना पड़ेगा। दो साल अगर वो उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रही है तो भी उसे independent Director रखना पड़ेगा। लेकिन अगर लगातार तीन साल तक वो उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करती है तो उसे independent Director वो हटा सकते हैं। लगातार तीन साल होने चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये जो सेक्शन है सेक्शन 149 का सिक्स सी हमने देख लिया, डी हम देख रहे थे, तो सभी में बहुत सिंपल सिंपल बताया। अब हम अगर सारा ही पढ़ के फिर से हम आगे करते जाएंगे तो अननेसेसरी बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इससे आगे का या तो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे, या फिर अगर आपको कोई डाउट रहे तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। अदरवाइज इसके आगे के सेक्शंस जो हैं, सब, सब सेक्शंस जो हैं हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आप रीडिंग करेगा, नहीं समझ आता है तो मैं हूँ, बाकी कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट इसके बचे हुए जो सब सेक्शन है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। बाकी independent Director के रिगार्डिंग जो भी इम्पोर्टेंट आपके एग्जाम में जरूरी था वो मैंने आपको बता दिया है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।